दोस्तों, अगर आप indian bank में आपका अकाउंट है और आप भी अपने इंडो एसिस एप्लीकेशन में को लॉगिन करना चाहते हैं अपने बैंक अकाउंट से, वो भी बिना एटीएम कार्ड के, तो मैंने पिछला वीडियो बना दिया है ऑलरेडी कैसे रजिस्टर करेंगे। अब इंडोएसिस एप्लीकेशन को कैसे यूज कर पाएंगे इस video में आपको दिखाएंगे, कैसे कैसे step by step कौन कौन से फीचर्स मिलेंगे, क्या क्या सर्विसों का लाभ आप ले सकते हैं इंडोएसिस एप्लीकेशन के द्वारा, कैसे फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कैसे पेमेंट लेना है, कैसे पेमेंट देना है, यूपीआई यूज कर सकते हैं और कैसे बैंक का स्टेटमेंट देख सकते हैं, कभी का किसी दिन का स्टेटमेंट, अपना बैंक अकाउंट कैसे चेक चेक कर सकते हैं। अपना कुछ step by step इसी video में दोस्तों आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे इंडोएसिस एप्लीकेशन से सारी सर्विसेज का लाभ ले सकते हैं घर बैठे मोबाइल फ़ोन से। तो चलिए दोस्तों आज की इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों इससे पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर हमारे video पसंद आए तो video को लाइक करके चैनल को sabscribe कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि जब मैं कोई video अपलोड करूँ तो उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो चलिए आज के इस video को शुरू। इस एप्लीकेशन को यूज करने के लिए आपको मोबाइल ओपन करना होगा और यहाँ इंडोएसिस एप्लीकेशन आपका जो है इस पर आपको क्लिक करना होगा। सबसे पहले इसे हम ओपन कर लेंगे। फाइनली कुछ इस तरीके से इंटरफेस दोस्तों आता है एप्लीकेशन का। उसके बाद यहाँ हमारा बायोमेट्रिक लगा है तो यहाँ बायोमेट्रिक से इसकी लॉक खोल लेंगे। उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए सारे फीचर्स आपको दिखाई दे रहे होंगे इस तरीके से इंडोएसिस एप्लीकेशन के। यहाँ से आप भीम यूपीआई बना सकते हैं और यहाँ से पॉजिटिव पे सिस्टम कर सकते हैं, आईएमपीएस, यहाँ आईएमपीएस के द्वारा ट्रांजैक्शन दोस्तों पेमेंट कर सकते हैं 24 घंटे। जैसे सेल्फ पे करना तो इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद नीचे यहाँ पर लिखा है फ्रॉम, फ्रॉम किस अकाउंट से, जैसे इस अकाउंट से मैं करना तो इस पर क्लिक करेंगे, किस अकाउंट में करना है इस पर क्लिक करके यहाँ पे उस अकाउंट को क्लिक करेंगे, इस अकाउंट पे पेमेंट देना है। उसके बाद अमाउंट का सिलेक्शन मिलेगा, अमाउंट हम भर देंगे। उसके बाद रीमार्क, कोई अगर मार्क करना चाहते हैं, कोई निशान लगाना चाहते हैं इस पर लिख देंगे। उसके बाद शेड्यूल ट्रांसफ़र ऑप्शन मिलेगा, शेड्यूल किस टाइम पे पेमेंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, एडवांस में भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद प्रोसीड वाले पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से आप जो है यहाँ से शेड्यूल सेट कर सकते हैं। एम पासबुक का ऑप्शन दोस्तों मिलता होगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से स्क्रीन पलट जाती है। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको चूज करना है, यहाँ पे देखिए प्लीज़ सेलेक्ट लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे, आप अपना अकाउंट यहाँ से क्लिक कर लेंगे, अकाउंट क्लिक कर लेंगे। उसके बाद किस डेट से कब तक का स्टेटमेंट आप देखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं तो व्यू वाले पे क्लिक करेंगे, कुछ पेज लोड लेगा थोड़ा।
उसके बाद हमारा जितना डिटेल्स है इस तरीके से निकल करके आ जाएगा। किस डेट में कितना चाहिए आप वो डेट अपनी चूज कर सकते हैं, उस डेट से सारा स्टेटमेंट इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो बैंक का स्टेटमेंट देखने के लिए आपको इस तरीके से यहाँ पे आना होगा। उसके बाद दोस्तों रिचार्ज एंड ट्रेवल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आप रिचार्ज अगर करना चाहते हैं, अपना फ़ोन का रिचार्ज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके रिचार्ज वाले पे क्लिक करेंगे। यहाँ enter mobile number, select operator का नाम, इंटर अमाउंट डाल करके इस, इस तरीके से प्रोसीड टू रिचार्ज पे क्लिक कर सकते हैं। डीटीएच का रिचार्ज कर सकते हैं। उसके बाद फ्लाइट बुकिंग करना चाहेंगे तो टिकट यहाँ से बुकिंग कर सकते हैं, बस का बुकिंग करना चाहते हैं, होटल बुकिंग करना चाहते हैं, ये भी यहाँ से बुक कर सकते हैं। फास्टैग का रिचार्ज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके अप्लाई टू फास्टैग पर क्लिक कर सकते हैं। अकाउंट पे क्लिक करके आप अकाउंट का स्टेटमेंट अपना देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अकाउंट का बैलेंस आपका आपके सामने इस तरीके से शो करेगा। आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है आपको यहाँ पे शो करेगा। अकाउंट डिटेल्स देख सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं, स्टेटमेंट पर क्लिक करके स्टेटमेंट आप देख सकते हैं। इस पर जब क्लिक करेंगे थोड़ा लोड लेगा, किस डेट से किस डेट तक करके आपको देखना, उस पर कर गो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका सारा स्टेटमेंट आ जाएगा। फिर नीचे डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। स्टेटमेंट ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र अगर करना है तो यहाँ पे ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे। सेल्फ पे अगर अपने अकाउंट पे क्लिक करना, सेल्फ पे पर करेंगे। बेनिफिशियली पे करना इस पर करेंगे। इजी पे करना, क्रेडिट कार्ड से पे करना है तो इस तरीके से क्लिक करके आप सारा डिटेल डाल करके यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ डिपॉजिट, डिपॉजिट पे क्लिक करेंगे, टर्म पोजीशन डिपॉजिट यहाँ लिखा जाएगा। एफ डी आर डी जो भी आपको करना है यहाँ से एफ डी आर डी भी आप जमा कर सकते हैं। ई सर्विसेज क्या है यहाँ पे, request locker facility, change home branch, email updation, apply for services, ये सारा कुछ यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है वो भी अपडेट अपने हाथ कर सकते हैं। कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। डेबिट कार्ड के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, अकाउंट नंबर डालेंगे, अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे। डेबिट कार्ड के लिए यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हैं आप। अप्लाई लोन दोस्तों अगर लेना चाहते हैं तो अप्लाई लोन वाले पे क्लिक कर सकते हैं। अप्लाई लोन थ्रू जो भी अप्लाई लोन के I N D D G home loan, I N D D G vehicle loans, revenues loan, जो भी चाहते हैं आप लोन के लिए यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हैं। वैल्यू एडेड सर्विसेज का ऑप्शन मिलेगा। ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपने बैंक का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देख सकते हैं, कब कब क्या हुआ है। ऊपर नाम मिलेगा, डेट मिलेगा, search by transaction date, search by date, date डालकर क्लिक करेंगे, यहाँ ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आपके सामने आ जाएगी। दोस्तों अगर किसी को पेमेंट देना है तो स्कैन एनी क्यूआर कोड पे क्लिक करके यहाँ से यस कर देंगे, उसका क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हैं आप, पेमेंट कर सकते हैं। यम शॉपिंग पे क्लिक करके यहाँ से शॉपिंग भी कर सकते हैं। I agree पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, ये सारे सुविधाओं का लाभ यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ दोस्तों फंड ट्रांसफ़र लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो फंड ट्रांसफ़र यहाँ से कर सकते हैं जिसको पेमेंट देना है।
पे बिल रिचार्ज यहाँ से यहाँ से भी पे बिल रिचार्ज का कर सकते हैं। तो इस तरीके से सारी सर्विसेज का लाभ यहाँ से आप कर सकते हैं। आपकी प्रोफाइल ऊपर पर दिख रही होगी, नाम पड़ेगा, डेट मिलेगा, यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। ई एम पासबुक अपना डाउनलोड करना चाहते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। माइनस शेड्यूल ट्रांसफर कर सकते हैं, minus facility, reward, demo vehicles, ये सारा कुछ यहाँ पे आप चाहें तो दोस्तों यहाँ से भी कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपने इंडिया को indian bank, इलाहाबाद बैंक का इंडोएसिस एप्लीकेशन को इस तरीके से यूज कर सकते हैं और सर्विसेज का लाभ उठा सकते हैं। I hope ये video पसंद आया होगा। आप भी अपने इंडोएसिस एप्लीकेशन को यूज करना सीख गए होंगे। तो आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं एक नई video में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।